ये हरिद्वार का ब्रिहंगम द्रिश्च आप देख रहे हैं सुबह सुबह का एकदम सुर्योध होते हुए मा गंगा का प्रवल प्रभाव ये आप देखने को मिल ला है ये हर की पैड़ी का है नजारा हम लोग इसमें विश्णु घाट पर खड़े हैं ये देखिए मा गंगा के लिए प्रिश्च आप देखिए मा गंगा का प्रिश्च आते हुए हर की पैड़ी की तराफ ये देखिए मा गंगा का प्रिश्च आते हैं जब दस थंडी समया पड़ रही है और ये सामने आप देख रहा है पहाड के उपर मा नैना देवी का मंदिर जहां जाने के लिए आदमी रोपवे से भी जाता है जो ये साइड से रोपवे जा रहा है लोग आ जा रहे हैं ये देखिए जबरदस्त नजारा है यहां का हरिद्वार का अब मा गंगा और हम लोग देरे देरे बढ़ते हुए हर की पैड़ी की तरफ अभी आपको उसका नजारा दिखाएंगे ब्रिहंगम द्रिश्य आपको नजारा आएगा यहां पर जबर्दस्त मा गंगा का प्रभाव बने रही है हमारे साथ मा गंगा के घाट के इकदम किनारे इस्थेती है शिवलिंग जो अदभुत देखने में लग रहा है मा जानवी की तरफ पे एकदम बावा बोलेनात का यह शिवलिंग साथ में नंदी जी महराज और यह में हर की पड़ी और यह प्रशिद्ध गंटागर हरिद्वार का जो आप देखते होंगे हरिद्वार के फोटो में सामने नजर आता हुआ यह हर की पड़ी लोग सुवेरे से आस्था की डुपकी लगाने के लिए घाटों पे मौझूद है और जबर दस्त नजारा यहां देखने को मिल आया है लोगों की भीड उमड़ी हुई है इसनान करने के लिए मा गंगा का इसनान करके लोग उसके बाद यहां से फिर नैना देवी चंडी देवी जाते हैं दर्शन के लिए और आईए आपको आगे दिखाते हैं मेन हरकी पैड़ी जहां लोग नहाते हैं और यह हरकी पैड़ी का नजारा जहां इतने भैंकर ठंड में लोग नहाते हुए नजार आ रहे हैं मा गंगा का इसनान कर रहे हैं जबर दस तरीके से यहां पर का जब कि ठंडी है उतनी ठंडा पानी फ्रीज कोल्ड पानी इसको कर सकते हैं यह है अधुदम प्रिहंगम नजारा हर की पैड़ी का लोग नहा नहा कि अपना पूजा पाठ में लगे हुए हैं इंज्वाय कर रहे हैं बच्चे छोटे बच्चे हो बड़े सब मजा ले रहा है अभी हम लोग भी इसनान किया जाएगा यहां पर यह देखिए दान पुन्य की नगरी है और मागंगम की पानी से हाटा गुत्ते हुए जो मश्नियों को चारा खिलाने के लिए बना रहे हैं और यह मश्नियों को चारा खिलाएंगे यह भी ए सामने गंगा जी मिस्नान करते हुए दोनों थंड से हालत खराब है यह देखिए पूजन के लिए कितना सुन्दर पुष्व रखा गया है जो गंगा जी में प्रवाहित किया जाता है अधिसुन्दर यह हरदवार की फेमस दुकान मोहंजी पूरी वाले अब यहां पर नास्ता करेंगे नास्ता करने के बाद तब आगे निकला जाएगा अंगा जिए झाल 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 झाल